Olympic competition था और नीरज ने एज ए ओलंपिक चैंपियन की तरह कंपटीशन को बीट किया है, अपनी लाइफ बेस्ट उसने दिया है। और देखो ट्रायल उस जब क्वालिफाई राउंड में भी नवासी मीटर अब मारा, आज भी नवासी प्लस मारा, तो उसने जो अपना लाइफ बेस्ट दे के आज ओलंपिक में जो मेडल की दावेदारी थी उसको कायम रखा। पर वो आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस थी आज नदीम की। तो नदीम भी बहुत एक महान खिलाड़ी है, कॉमनवेल्थ का गोल्ड मेडलिस्ट है। तो बानवे सत्तानवे मार के उसने आज गोल्ड लिया है, तो उसको भी बधाई। और नीरज ने सिल्वर लिया है अपने लाइफ बेस्ट दे के। नीरज ने बहुत अच्छी तरह कंपटीशन लड़ा है, पर थोड़ा प्रेशर आ गया क्योंकि आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस आ गई दूसरे खिलाड़ी की। तो लास्ट कंपटीशन सत्तासी मीटर पर सत्तासी पॉइंट पाँच आठ पर इसका गोल्ड था नीरज का। पर आज देखो ना, आज अट्ठानवे मीटर नब्बे नवासी मीटर मार के भी आज वो सेकंड प्लेस रहा, हमें सिल्वर मिल पाया है हमारे देश को। तो हमारे लिए सिल्वर भी बहुत एक अहमियत रखता है हमारे देश के, कि दो मेडल, एक गोल्ड मेडलिस्ट और उसके बाद सिल्वर मेडल।
नीरज से कितनी उम्मीद थी आज?
नहीं देखो, उम्मीद तो हर कोच को, हर देश को होती है, पर आप ये देखिए ओलंपिक है और उसके अलावा आप भी मैंने बताया ना सत्तासी मीटर पर था पिछले बार, पचास सत्तासी पॉइंट पाँच आठ पर गोल्ड था, इस बार छियासी पर फिफ्थ प्लेस है। तो कंपटीशन तो कंपटीशन है, बहुत बड़ा कंपटीशन लड़ा है नीरज ने, एज ए चैंपियन की तरह कंपटीशन लड़ा है।
शुरू से ही देखा जाए Neeraj Chopra पीछे रहे,
हाँ नहीं नहीं पीछे तो नहीं, नहीं सेकंड जो थ्रो में ही उन्होंने eighteen eighty nine plus throw की है, तो पर थोड़ा प्रेशर खा गए आज, पर वो रेंज से बाहर था। अभी नाइन्टी प्लस का उम्मीद हमें भी थी, पर नाइन्टी प्लस नहीं कर पाया आज।
आगे के लिए क्या उम्मीद करते हैं?
नहीं, नीरज की फिटनेस, नीरज का टेम्पो और उसकी जो है वो एक जुझारू खिलाड़ी है। अगले ओलंपिक में नीरज बहुत अच्छी परफॉर्मेंस देंगे।